नमस्कार दोस्तों, आपने पूछा अगर मन में Intrusive Thoughts आते हों तो उनके लिए हमें क्या करना चाहिए। Intrusive Thoughts ऐसे अनचाहे विचार जो कभी भी आ जाते हैं, किसी भी वक्त। ऐसे विचार जिनके बारे में सोचकर आपको अपने आप पर शर्म आ जाती है। आपको लगता है कि मैं ऐसा सोच भी कैसे सकता हूँ। आप अपने आप को हिंसा करते हुए देख सकते हैं। आपके मन में ये विचार आ सकता है कि आपका लाइफ पार्टनर आपके साथ चीटिंग कर रहा है। आप अपने आप को ऐसा संबंध बनाते हुए देख सकते हैं जो कि समाज में अशोभनीय है। लेकिन आपको इस बात को समझना होगा कि ये सिर्फ एक विचार है। विचार आने का मतलब ये नहीं है कि आप वो व्यक्ति बन गए हैं या भविष्य में आप कभी ऐसा करने वाले हैं। ऐसा ना सोचें। इसे हम ऐसे समझते हैं कि जब हम धूप में खड़े होते हैं या लाइट के सामने खड़े होते हैं तो हमारी एक परछाई बन जाती है। वो परछाई छोटी, बड़ी, लंबी, मोटी कैसी भी हो सकती है, लेकिन वो एक परछाई है। चाहे वो हमसे कितनी भी बड़ी हो जाए, हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। उस परछाई से हम अलग-अलग शेप्स बना सकते हैं, शेर या हाथी, तो क्या वो शेर हमें खा सकता है? ठीक वैसा ही विचारों के साथ होता है। विचार चाहे कितने भी डरावने हों, वो हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। आप इन विचारों को रोके नहीं, क्योंकि आप जितना रोकेंगे उतना वो ज़्यादा आएंगे। What you resist that persists. इन विचारों को ऐसे देखें जैसे हम किसी अनचाहे मेहमान को देखते हैं, न जिसके आने की खुशी, न जिसके जाने का गम। बस वो आते हैं और चले जाते हैं। ये विचार भी उसी तरह हैं, आएंगे और चले जाएंगे बिना आपको कोई नुकसान पहुंचाए। और आपको अपने बारे में कुछ बुरा फील करने की ज़रूरत नहीं है। ये ना सोचें कि मैं कितना गंदा हूँ, मैं कितनी गंदी बातें सोचता हूँ। बिल्कुल नहीं। आप पवित्र हैं, निर्मल हैं, पवित्र आत्मा हैं। अपने बारे में अच्छा सोचें। इन विचारों से छुटकारा पाने के लिए आप एक चीज़ कर सकते हैं, अपने मन को शांत रखें। और मन को शांत रखने के लिए ध्यान से अच्छा कुछ नहीं। हर दिन 10 मिनट मेडिटेशन करें। ये मेडिटेशन आपको पॉजिटिविटी की तरफ ले जाएगा और इस तरह के नकारात्मक विचार आपके मन में नहीं आएंगे। इसके अलावा कुछ लाइफस्टाइल चेंजेस आप कर सकते हैं।
डिसिप्लिन्ड रहें, थोड़ा सा अनुशासन में रहें, टाइम पर उठना, टाइम पर सोना, अच्छा खाना खाना, थोड़ा योगाभ्यास और प्राणायाम। इतने चेंजेस आप करके देखें, ये विचार आपसे इतना दूर चले जाएंगे कि आपको याद भी नहीं आएगा कि कभी ये आपके जीवन का हिस्सा थे। करके देखें, अपना ख्याल रखें। नमस्कार।